मैं तलाब पे पहुँच चुका हूँ इसमें जीरा डाला गया था बहुत ही छोटे छोटे से बहुत ही आकार इनका छोटा था अब इस टाइम आप देख सकते हैं कि लगभग में काफी ग्रोथ ले चुकी हैं यह लगभग 2-2 इंच की 3-3 इंच की मचलिया हो चुकिए कुछ मचलिया इसमें बड़ी साइज की हैं तो कभी भी छोटे आकार में इतनी मचलिया ना रखें क्योंकि छोटे आकार के जो तॉलाब होता है उसमें जब बादे ज्यादा हो जाते हैं तो बहुत ही बच्चों को कट्नाई होने लगती है पानी की जब भी कमी पड़ती है और पानी जब कम होता है तो आक्सीजन की कमी भी हो जाती है तो सारी मचलिया उपर आ जाती है और उपर आ करके इस तरीके से तैरने लगती हैं कि आप देख सकते हैं कि अगर अक्सीजन की कमी होगा तो आपके तालाब की सारी की सारी मचलिया उपर आ जाएंगी और इस तरीके से तैरना सुरू कर देंगी देखिए अब देख सकते हैं कि वो लड़का जो मचलिया पकड़ रहा है तो इस तरीके से कुछ इस तरीके से होता है दोस्तों हमेशा तालाब में पानी की मातरा को बरकरार रखें और आक्सीजन अच्छे तरह से जैसे पानी या उपर से गिराके या दवा डालके किसी भी माध्यम से आक्सीजन की पूर्ती करते रहें क्योंकि जब भी आक्सीजन की कमी पड़ेगी तो आपके तालाब की मचलिया कुछ इसी तरीके से एक्टिविटी करती हुई मिलेंगी कि पानी में आक्सिजन की कमी पड़ रही इसलिए सारी मचलिया उपर आ रही है तो दोस्तों इसका विशेश ध्यान रखें कि पानी अधिक हो तभी जाके देशी मचलिया सकसज हो पाती है तालाब में यह बहुत ही छोटा तालाब है यह आप देख सकते हैं एक दम छोटा सा शोटा काफी डाल दिए है जिसके वज़े से इसमें हलचल हमेशा होती रहती है तो आप भी शाण बाड़ा बनाएं बड़नाख में ही देसी मचलियों को डालें कूई अच्छा आप अगर कमाना हना तो शाय जो है बाड़ होना चाहिए छिससे कि चितना ही देसी मचलिया प मैं आपको दिखाने चाहूंगे आप तो इस साइड से देख सकते हैं कि सारी मचलिया सब ऊपर ही है क्योंकि आक्सीजन की कमी पड़ रही है इस समय बहुत ज्यादा इसके वज़े से इनका दूसरा तालाब भी क्या है कि निर्माण हो रहा है तो जीरा लाके इसमें डाल दिये थे और उस जीरा दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है तो दोस्तों अब ये जीरा जब थोड़ा बढ़ जाएगा तयार हो जाएगा फिर ये जो नया तालाब worn ह रहें उसमें डालेंगे देखते हैं का ग्रूथ कैसा होता है आप वीडियो पर बने रहें हमारे चैनल के बने रहें और आगे मैं अपडेट देता रहूंगा की कैसे इनका ग्रूथ होता है नए तालाब में फिलाल के लिए इस एस चोटा सा जहां पर मचली का जीरा डाले थे इसमें तो अच्छा ग्रोथ हुआ है आगे हम देखेंगे कि उस वाले तालाब में जब मचली आ जाती है तो नए मिट्टी में कैसे बढ़ती है दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धनबात थैंक्स पार वाचिंग थैंक्यू सो मच्छ अपना प्यारे से वीडियो पी बनाये रखें और अपने दोस्तों के साथ सेर करें लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब वाले बटन को जरूर प्रेस करें बेल आइकन को भी दबाएं फिर मिलते हैं अगले वीडियो में ज करें हिन